Learners, welcome to CivilExamPrep. Last के कुछ वीडियोस में हमने इवोपरेशन, ट्रांसपीरेशन और इवोपोट्रांसपीरेशन कवर किया है डिटेल में। आज के इस लेक्चर में हम Interception और DepressionStorage कवर करने वाले हैं। So let's start. Interception क्या होता है? जब भी हमारी बारिश होती है, जब भी प्रेसिपिटेशन होता है, तो पूरा प्रेसिपिटेशन हमारा ग्राउंड पे नहीं जाता है। पहले हमारा प्रेसिपिटेशन एनकाउंटर होता है किससे? अगर कोई वेजिटेशन है तो उससे, कोई स्ट्रक्चर्स है तो उससे। तो क्या होता है, देखो जैसे ही हमारा प्रेसिपिटेशन हुआ, सपोज वहाँ कोई प्लांट है, कोई वेजिटेशन है, तो क्या होता है, कुछ पानी उसके पत्ती पर, लीव्स पर स्टोर हो जाता है, मतलब जमा हो जाता है कुछ देर के लिए। फिर लीव्स से वो फॉल होके ग्राउंड पे आता है, या फिर वो ब्रांचेस और स्टेम के थ्रू ग्राउंड पर आता है, ठीक है। तो ये होता है हमारा Interception, मतलब the water is inter, the rainfall is intercepted by plant. Similarly अगर कोई स्ट्रक्चर है हमारा, तो पहले हमारे स्ट्रक्चर पे वो इंटरसेप्ट होगा, फिर जाके वो ग्राउंड पे आएगा, ठीक है। बट हमारी हाइड्रोलॉजिकल स्टडी में क्या होता है, हम हमारी स्टडी को सिर्फ वेजिटेशन तक लिमिटेड रखते हैं, क्योंकि स्ट्रक्चर्स बहुत वेराइटी के होते हैं और उसको हमारे hydrology में कंसिडर करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। तो हम Interception जो देखेंगे वो हम वेजिटेशन कवर के थ्रू ही देखेंगे। अब Interception, अगर हम वेजिटेशन को कंसिडर करें तो तीन तरह के Interception होते हैं। क्या होता है कि हमारे लीव्स के ऊपर जो वाटर स्टोर हो जाता है, रुक जाता है, उसको हम कहते हैं कैनोपी Interception. और वो जो इंटरसेप्ट, जो वो जो वाटर हमारा लीव्स पर इंटरसेप्ट होता है वो फाइनली इवापोरेट होके वापस से एटमॉस्फेयर में चला जाता है। तो इसको हम क्या कहते हैं, Interception लॉस। Interception लॉस क्यों बोला हमने? क्योंकि वो पानी लीव्स पर जमा हुआ फिर वो वहीं से इवापोरेट भी हो गया, तो ये लॉस हो गया वापस से हमारा। सेकेंड होता है कि लीव्स से हमारा पानी ऐसे फॉल होके ग्राउंड पे आता है, उसको हम कहते हैं थ्रू फॉल, ठीक है। जब वाटर से ड्रिप ऑफ होके वो ग्राउंड पे आता है, जब हमारी लीव्स से वाटर ड्रिप ऑफ होके ग्राउंड पे आता है तो उसको हम कहते हैं थ्रू फॉल। और अगर हमारा जो पानी रेन, रेन वाटर है वो अगर हमारे ब्रांचेस, स्टेम वगैरह की हेल्प से ग्राउंड पे आता है तो उसको हम कहते हैं स्टेम फ्लो, ठीक है। तो Interception को हम तीन तरह से क्लासीफाई कर सकते हैं, इंटर-, कैनोपी Interception या Interception लॉस, थ्रू फॉल और स्टेम फ्लो। अब इसमें से देखो जो ये कैनोपी Interception है यही सिर्फ Interception लॉस है, क्योंकि इसमें पानी वापस से इवोपरेट होकर एटमॉस्फेयर पे जा रहा है, ये हमारे अर्थ पे नहीं आ रहा है। बट ये जो थ्रू फॉल हुआ या ये स्टेम फ्लो हुआ, ये पानी अल्टीमेटली हमारे रन ऑफ में ऐड होता है, तो इन दोनों को हम लॉस में कंसीडर नहीं करते हैं, ठीक है। अब क्या होता है, जितना भी हमारा प्रेसिपिटेशन होता है उसका टेन टू परसेंट प्रेसिपिटेशन का वॉल्यूम जो रहता है, अमाउंट जो रहता है वो वाटर इंटरसेप्टेड होता है, ठीक है। अमाउंट ऑफ वाटर इंटरसेप्टेड कितना होता है, ten to twenty percent of precipitation, ठीक है। नाउ अगर हम Interception का लॉस देखें और रेनफॉल देखें, ठीक है, तो अगर हमारा जैसे जैसे रेनफॉल बढ़ती जाएगी हमारा Interception का लॉस कम होता जाएगा। क्यों? And we are talking about percentage interception loss. अगर स्मॉल स्टॉर्म है तो ज्यादा होगा परसेंटेज Interception, और अगर लार्ज स्टॉर्म है तो कम होगा। ऐसा क्यों? देखो, जैसे हमारा अगर मानो Interception तो हमारा फिक्स है, नॉर्मल सी बात है, जो भी हमारा वेजिटेशन है उसके ऊपर कितना पानी स्टोर हो सकता है, कितना पानी जमा हो सकता है, वो तो फिक्स है। सपोज ये हमारा कोई एक, अ, ऐसे प्लांट है, ठीक है, इस पे जो पानी स्टोर हो सकता है वो तो फिक्स है, मतलब हमारा क्या है, Interception का अमाउंट फिक्स है, Interception, ठीक है। Interception मान लो हमारा टू एम एम हो रहा है, वो तो फिक्स है Interception. अब अगर हमारा स्मॉल स्टॉर्म है, स्मॉल स्टॉर्म से फोर एम एम का स्टॉर्म है, और एक है हमारा लार्ज स्टॉर्म, वो मान लो टेन एम एम का है, तो अगर हम परसेंटेज Interception निकालेंगे दोनों के केस में, तो पहले वाले के केस में क्या आएगा, two by four into hundred, कितना आया, fifty percent interception, percent interception. और सेकेंड वाले केस में परसेंटेज Interception कितना आएगा, two by ten into hundred, twenty percent. तो स्मॉल स्टॉर्म के लिए हमारा Interception परसेंट ज़्यादा आता है, लार्ज स्टॉर्म के लिए कम आता है। तो ये ग्राफ है, जैसे जैसे हमारे रेनफॉल का वॉल्यूम बढ़ता जाएगा परसेंटेज Interception हमारा कम होता जाएगा, ठीक है। अब Interception को कैलकुलेट करने के लिए हम इस फॉर्मूले का यूज करते हैं, I T equals to S plus K E T. S क्या है, intercept storage. Intercept storage depend करता है वेजिटेशन के ऊपर, ज्यादा वेजिटेशन होगा तो ज्यादा इंटरसेप्ट storage होगा, कम वेजिटेशन होगा तो कम इंटरसेप्ट storage होगा। इसकी वैल्यू वेरी करती है पॉइंट टू फाइव से one point two five M M तक, ठीक है। के क्या है, के है हमारा एक रेशियो है के, जो किसके बीच का रेशियो है, वेजिटेव, vegetal surface area to projected surface area, कि हमारा प्रोजेक्टेड सरफेस एरिया कितना है और उस पे जो वेजिटल सरफेस एरिया है वो कितना है, उसका रेशियो है के। ई है हमारा इवोपरेशन रेट और टी है ड्यूरेशन ऑफ रेनफॉल आवर्स में, ठीक है। तो Interception लॉस निकालने के लिए हमारा जो फॉर्मूला वो क्या है, S plus K E T, okay.
तो this was all about interception. इसमें ये जरूर याद रखना कि अगर स्मॉल स्टॉर्म है तो परसेंटेज Interception ज़्यादा होगा, लार्ज स्टॉर्म है तो कम होगा। उसका मैंने रीजन ही आपको बताया है, ठीक है। Now next is DepressionStorage. अब क्या होता है, जैसे ही हमारी रेनफॉल हुई तो पहले तो वो किससे इंटरसेप्ट होगी, वेजिटेशन से या स्ट्रक्चर्स से। उसके बाद जब हमारा रेनफॉल ग्राउंड पे आती है तो हमारे ग्राउंड में जितने भी Depression है पहले वो फिलअप होंगे। देखो जैसे ये डिप्रेशन फिल नहीं हुआ तो यहाँ रन ऑफ नहीं होगा। अगर डिप्रेशन हमारा फिलअप हो गया उसके बाद जो रेनफॉल होगा वो रन ऑफ में जाएगा, ठीक है। तो DepressionStorage, जो volume of rainfall that gets stored in this depression is called DepressionStorage, ठीक है। अब ये किस पर डिपेंड करेगी, सिंपल सी बात है, टाइप ऑफ सॉइल के ऊपर, कंडीशन क्या है सरफेस की, उसमें नेचर और अमाउंट ऑफ Depression कितने हैं, स्लोप क्या है कैचमेंट का, ठीक है। अब इसको हम मेजर नहीं कर सकते क्योंकि आपको पता है हमारे इंडिया में Depressions कितने और कितने अमाउंट, नंबर और वॉल्यूम ऑफ Depression है वो हमें नहीं पता, तो इसलिए हम DepressionStorage को क्वांटिटेटिवली कैलकुलेट नहीं कर सकते, मेजर नहीं कर सकते। और ये जो DepressionStorage होता है और ये जो Interception होता है, इन दोनों को कलेक्टिवली हम क्या बोलते हैं, इनिशियल लॉसेस। क्योंकि जैसे ही रेनफॉल होती है initially a water get lost by this two processes, इन दोनों के बाद ही बाकी प्रोसेसेस स्टार्ट होती है। Okay, so this was all about Interception and DepressionStorage. अगर आपको कोई डाउट हो तो you can ask me in comment section. Thank you.